नमस्ते फ्रेंड्स, स्वागत है Jiya किचन व्लॉग में। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही सॉफ्ट आटा लगाने का शानदार तरीका। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। तो ये मैंने लिया है परात के अंदर आटा, ये मैंने करीब 500 ग्राम के करीब लिया है आटा। आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा रख सकते हो। तो आटा लगाते समय आपको ध्यान रखना है कि पानी हमेशा गुनगुना ही रहना चाहिए। पानी को मैंने गर्म होने के लिए रख दिया है और आटे के अंदर मैंने डाल दिया है आधा चम्मच घी। आप इसकी जगह पर ऑयल भी डाल सकते हो, रिफाइंड ऑयल होना चाहिए। तो ऑयल डालने, वो घी, सॉरी, घी डालने के बाद आटे में हम अच्छी तरीके से मैश कर देंगे। इसी तरीके से दो तीन मिनट तक मैं इसमें घी को मैश कर देती हूँ। आप देखोगे कि बहुत ही सॉफ्ट और एकदम से वाइट रोटी बनेगी, जैसे कि काली काली सी बनती बिल्कुल भी नहीं बनेगी। उसके बाद ये मैंने लिया है गुनगुना पानी। आप हमेशा ध्यान रखें, आटा लगाते समय गुनगुना ही पानी होना चाहिए, ना ज़्यादा ठंडा और ना ज़्यादा गर्म। आप देखोगे कि बहुत ही सॉफ्ट आटा लग के हमारा तैयार हो जाएगा और रोटियाँ भी बहुत ही सुंदर बन के तैयार होगी। तो पानी हमें एक साथ नहीं डालना है, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा करके ही डालना है। अगर एक साथ डालेंगे तो आटा है वो हमारा ज़्यादा गीला हो जाएगा। और आप देख सकते हो आटा है वो एक हाथ से ही लगा रही हूँ, दूसरा हाथ है वो मैंने नहीं लगाया है आटे में। और आप देखोगे कि आटा है वो बहुत ही अच्छा लग के हमारा तैयार होगा। तो आप इसी तरीके से आटे को घर पर आराम से लगा सकते हो। तो आटे को लगाते हुए मैंने चार पाँच मिनट मेरे को हो गए हैं। अब थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और हाथों की सहायता से मसल मसल के इसको एकदम से चिकना कर लेंगे। आप देख सकते हो परात के अंदर भी आटा है वो बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है, नहीं तो परात के अंदर आटा वो खूब सारा लग जाता है। गुनगुना पानी से आटा लगाने से है आटा है वो बिल्कुल भी परात के नहीं चिपकेगा। और आटा लगाने की खास ट्रिक है वो ये है कि आटा तीन चार मिनट लगाने के बाद इसको हम ढक के पाँच मिनट तक इसी तरीके से रख देते हैं। पाँच मिनट बाद इसको फिर से हम हाथ में पानी लेंगे गुनगुना और फिर से इसको मसल लेंगे तो आप देखोगे कि बहुत ही शानदार आटा लग के हमारा तैयार होगा। तो हाथ में मैंने गुनगुना पानी लिया है और इसको आप देखोगे कि एक ही हाथ से मैं इसको आटा लगा रही हूँ और मसल मसल के दो तीन मिनट तक इसी तरीके से लगा लेती हूँ। आपको इस बात का खास ध्यान रखना है कि आटा लगाने के बाद तीन चार मिनट के बाद पाँच मिनट तक आटे को आप ज़रूर ही रखें। उसके बाद आप आटा लगाओगे तो बहुत ही सॉफ्ट आटा लग के हमारा तैयार होगा।
अब मैं क्या करती हूँ, आटे को जैसे तीन चार घंटे के लिए रखना है या दो तीन घंटे के लिए रखना है तो इसको हम क्या करेंगे, हाथों में थोड़ा सा घी लगाएँगे और इसको मसल के चिकना करके इसको ढक के रख देंगे। तो आप आटे को नौ से दस घंटे तक इसी तरीके से रख सकते हो, बिल्कुल भी इसके ऊपर पापड़ी नहीं आएगी। वैसे ही रोटी सॉफ्ट बन के तैयार हमारी होगी। लेकिन मैं यहाँ पर रोटी है वो तुरंत ही बनाऊँगी, मेरे को इसको रखना नहीं है। तो आप अगर पाँच से छः घंटा इसको रखना चाहते हो तो इसी तरीके से आप घी लगा के इसको आप रख सकते हो। आटे के ऊपर बिल्कुल भी पपड़ी नहीं आएगी और बिल्कुल वैसी ही रोटी बनेगी। तो गैस पर मैंने तवा रख दिया है। आप देखोगे कि रोटी है वो हमारी बहुत ही सुंदर रोटी बनके तैयार होगी। अब रोटी को हम दोनों साइड से पलट पलट के अच्छी तरीके से पका लेते हैं। तो आप देख सकते हो रोटी है वो हमारी अच्छी तरीके से फूल चुकी है और दिखने में भी कितनी अच्छी लग रही है। तो आई होप आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप आटा है वो किस तरीके से लगाते हो। तो इसी तरीके से मैं सारी रोटियों को फटाफट सेक लेती हूँ। तो आप इसी तरीके से आटा है वो आराम से लगा सकते हो। तो देखिए सारी रोटियाँ है वो मेरी बन चुकी है। अगले वीडियो तक बाय बाय।